आजर्म गणपती जी को एकदम लूनिक स्टैल का डिजर्ट सव करेंगे जिसका नाम है पान ट्रफल शॉट्स पान ट्रफल शॉट्स बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन को गरम करेंगे और बदम को एफे ड्राय रोस्ट करेंगे सेम पैन में qori Singapore को रोस्ट रोस्ट करेंगे इसिए भी हरका सा रोस्ट करेंगे बदाम और सॉफ को मैंने सेख लिया आघ learnt न थनदा कर लिया आधहें अमें मिक्सर ग्राइंडर में पाउडर लेंगे एक बाऊल में बदाम और सॉफ का मिक्सर निकाल करेंगे इसमें गुलकंड़ाइंगे एक से दो में रोज एसेंस डालेगे और बरातर अगार मिक्स कर लेंगे हाल चुक्रफरस के लिए सेंटर फिलिंग तईयार है arbit investigate तौड के तईयारी करेंगे ऊच्छी आउटर लेयर बनाने के लिए सबसे सब्सक्राइब एक पैन गरम करेंगे और इसमें कंडेंस मिल्क को एड़ करेंगे इसमें डेसिकेटेग्ड कोकोनेट डलेंगे एल एची पाउडर डालेंगे मिक्स कर लेंगे मिक्सचर गाड़ा हो तक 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 इसे कुप करेंगे इसे पत्ने में ज़्यादा देर नहीं लगती है बस थोड़ा गाड़ा हो जाए तक तक इसे पकाएंगे ग्रैस की फ्लेम ओफ करेंगे इसे एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे तक हम फिल्लिंग के बाल्स बना लेंगे अब हाथों को ग्रीस करके हाथों में मिक्स्चर लेंगे इस प्रकार से स्प्रैड करके बीच में फिल्लिंग को रखेंगे और बराबर सील कर लेंगे एस प्रकार से सभी ट्रफल को तयार कर लेंगे पान शॉट्स बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर का जार लेंगे और उसमें जो पान आते हैं कलकती पान वो लिए हैं मैंने वो डालेंगे गुलकन डालेंगे वर्याली डालेंगे और मेन इंग्रीडियन जो पान का मसाला आता है वो डालेंगे वैनीला ऐस्क्रीम डालेंगे डककन बन करके इन्हें ग्राइंड कर लेंगे देखिए कितना बड़िया ग्राइंड हो गया है ट्रफल को चोकलेट वर्मी सली में कोट करेंगे हमारे ट्रफल और पान शोट दोनों तैयार है अभी इन्हें साव कर लेंगे